ब्लाक्चेन कोर्स की जो यह मैंने सीरीज सुरू की इसका फोर्थ एपिसोड आज है और आज मैं आप से डिसकस करने वालाओं कि स्मार्ट कांटेक्ट क्या है दरसलिए ब्लाक्चेन टेक्नोलोजी का ही एक अप्लिकेशन है इसको मैंने अलग से वीडियो बनाना उचित समझ करेंगा इस पर डिटेल्में च्लजा करूँंगा कि स्मॉटड कांटेक्ट उता क्या है सबसे सकता है स्मार्ट गया है कि स्मार्ट गांटेक्ट के पर यह कि नहीं होता है मैं आपको यह बताता हूं तो smart contract करे दिया हम traditional contract की जगा पर देखें तो यहां पर क्या होता है हम यहां पर रोज डिली money का flow दर्फ से उधर करते हैं कभी कुछ करते हैं तो micro level पर देखा जाए तो हम एक दूसरे को पैसे देते हैं या फिर कुछ करते हैं लेकिन बड़े-बड़े साँदे के जाते हैं नहीं कि macro level पर तो भी क्या होता है हम बड़ी-बड़ी जब दील्हें करते हैं तब वहां पर क्या होता है ताब वहां पर एक contract बनता है तो इसमें आप इम्यूटेबल होता है जैसा कि मैंने आपको पिछले तीन एपिसोड में कवर किया कि इसमें आप चेंज नहीं कर सकते हो एक बार जो लिग गया वो लिग गया और सारा कुछ काम होने के बाद पेमेंट भी आटोमेटिक वहां पर रिलीज कर दिया जाता है तो कोई भी बीच का परसंट कोई भी आप मिडल मैन कह लिजिए कोई भी वहां पर होता था तो वह कांटेक्ट बनाता था यानि कि कोई एक बीच में पार्टी इन्वाल हो जाती थी या पिर आप ऐसे समझ लिजिए कि जब हम बैंक से कोई भी लोन या पिकुछ भी लेते हैं तो उसमें एक बैंक इन्वाल हो जाती है बैंक बीच में आ जाती है तो यह पर थर्ड पार्टी थी यह एक समस्या भी थी कि यहां पर थर्ड पार्टी यानि कि लायर है किसी एक तरह का पैसा इदर जदा खाले है तो उधर का उधर कर देगा पैसा इदर का उधर कर देगा contract में गवड़ी कर देगा और बाद में change भी किया जा सकते हैं पर माल लिजे कि नहीं दो company की बीच को इसाओदा हुआ और बाद में का कि नहीं हमें आपका माल नहीं चाहिए हमें माल तो बना करके त्यार कर दिया और माल काम क्या करेंगे इतना सारा कुछ है ना तो यहां पर में जरुवत पढ़ती है smart contract की smart contract में यह थर्ड पार्टी वाले जो चीजे हैं जो पुरानी ट्रेशनल सिस्टम ता उसको एकदम सुदार के रख देगा इसमें क्या होता है इसमें सबसे पहले हैं कुछ यहां पर जान लेते हैं उसको detail में समझने का प्रियास करते हैं यहां पर सबसे पहली बात कि कोई middleman नहीं होता है यानि कि कोई भी फिर कोई बीच का जो भी आपका डील कराने वाला नहीं होगा तो आपको जो उसको पैसे देने परते हैं जैसे मालीजे बैंक है इसको एपको पैसे भीजने प्राइम में मालीजे बीजने तो यहें कैसे बजने तो बैंक में किया करता है थोड़ा अपने पास रखता है उसके बाद आपका जो भी बशाता होगा अपना कमीशन कार्क करके रगता है तब बैंक ही बेशता है लेकिन seguinte के जरिए हम बात करें तो बैंक को वाँ पर सिस्टम ही खदब हो गया है जैसा कि आपको पता ही होगा कोई यहां का कानून बनता है कैसे बनता है मैं आपको बता देता हूँ स्मार्ट कर देता है कोई भी जब करेंट लिखा जाता है तो अईसे नहीं कि कोई निख दिया हो को समझ भी आ जायेगा इसके लिए टेकनिकल पर्संन होना चाहिए आप उसमें कोई भी कोडिंग चरा सी भी उधर से उधर कर दी तो आप कोड को समझ ही नहीं पाएंगे और कोड जो होगा एग्जिक्यूट हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि यहां पे कोड की ही वो कला है और मैं आप यह भी बताने वाला हूं कि आजकल आप बड़े-बड़े DEPI, C52 क प्रोजेक्ट देखते होगे वो हो जाते हैं या फिर यह हो जाता है जो किया होती है इस परमाग डोंटे है जो कमी मिल जा application को जीत लें फाइलली वही चीज यहां पे smart content में भी हो सकती है यहां पे एक सब्द लिखा हुआ है पूरा पढ़ दीजिए code is law यानि कि code ही कानून है यहां पे जो भी आज smart content में लिख दोगे वही काम वहां पे execute होगा यदि उसमें कोई smart content में आपने कमी कर दी जिससे उसको hacker को पता चल गिया कि यहां से इसमें गुसा जा सकता है तो समझ लिजिए आपका d5, c5 आपके exchange जो भी हो आपका अरसानी से hack हो जाएगा यदि आपने एक भी कमी उसमें code में करने में छोड़ दी वो कोई ने कोई smart content कैसे smart content जब भी ready किया जाता है तो इसको कुसी एक certified company की तरह से जो वर्ल्ड की बढ़िया कंपनी होती है जो smart content को audit करती है audit करने का मतलब यह होता कि आपकी कमी उकोस में डूनती है कि आपने को इसी कमी तो नहीं लिग दी जिससे हम वहाँ पे अंदर घुर जाए तो वहाँ पे जब इसको audit किया जाता है तो आपको अभी भी किसी token या coin को खरी दिने से पहले देख लीजेगा कि उसको audit किस company दोड़ा किया गया है जो company ने audit किया वो वर्ल्ड की कितनी numbers में कितनी ranking है वो exist करती है तो यह होता है code ही कानून है इस स्मार्ट का नेस्ट चीज यहां पर समझ लेते हैं कि default backups यहां पर हमारे पास हर चीज का record रहता है स्मार्ट कान्ट में क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है और कोई verify कर सकता है और वो एक बार लिग गया तो लिग गया उसमें कोई change कोई mut informal वहां पर नहीं हो सकता है avoid manual error यहांनी कि यहां पर कोई पी error नहीं होगी और यहां पर कोई manual तरीके से यानी कि च्याँ चाल नहीं कर सकता है जिसेगर मैंने पिछले अपिसोड में आपको बताया कि क्ले भी यहां पर चाल यह आपको बता Here टरेस्ट लेस एग्जीक्यूशन यहां पे टरेस्ट फुल है है ना कोई थड़ बाटी नहीं है तो यहां पे ऐसा होता है जैसे माल लिजे अपने दील लोगों कर ली उसके बाद जो भी उसमें सर्थ रोती है जैसे मौल लिजे मुझे मं पे आभए किसी को माल का अरडर मुझे मिल गया है कि इतनी चीजें वहां पर देलिवर करनी है उन्होंने सर्थ क्या रखिंऊ माल लिजिए यहां से उनको किसी दुसरे परसंद को मुझे भिजा आप serp 1 एया यानी殿 कि apples देने हैं तो sing वने 70 की बाल सई होने चाहिए और सब्सक्राइब इसके लिए कि रधा कि इनका थापमान माल लिजिए इनका पूर्ट डिगरी सेल्चियस के नीचे यह तापमान होगा अब यह ब्लोक्चेन कैसे ना पेगी कि वहां पे टमपरेचर इतना था या नहीं है तो उसके लिए होती है आयोटी डिवाइसे इसलिए कि पिछले जाले जाले उपीसोड है उनको देखकर आईये इतना टमपरेचर था या नहीं है जो उसके आप खाते में पैसा होगा वह आपके खाते में क्या है वाइलेट में पैसा होगा वो उठा करके आपके वाइलेट में पहुचा देगा आटोमेटिक इसमें कोई भी छड़चा नहीं की जा सकती है यह खासियत है स्मार्ट कांटेट की तो मैंने एक एक जामपल लेकर की भी आपको यहां पर बता दिया ठीक न यहां पर फिर क्या होता है आटोमेटिक हो जाता है next change की बात करते हैं smart content भी कोई एक तरीके के नहीं होते है smart content भी कहीं तरीके के build-up किये गए है अलग-अलग काम के लिए एक होता है smart legal content ये content होते हैं कोई legal template में design किया जाते हैं legal तरीके के काम के लिए किया जाते हैं जिसे कोई लीगल तरीके से आपको कुछ कराना हो तो वह पर smart legal contacts होते हैं फिर दूसरे तरीके के contact होते हैं decentralized autonomous organization यह दोस्तों किसलिए होते हैं multiple smart contacts combined with government mechanism में government mechanism में इनका नाम इसलिए रखा गया है तो कि यह government mechanism में होती हूँ आपर DAO यानि decentralized autonomous organization जाने की voting के अदार पर सब्सक्राइब के लिए जाता है तो यह smart contacts उसलिए बनाया जाते हैं यह DAO के लिए design किया जाते हैं तो पहला मैंने बता है smart legal contracts third मैं आपे बता रहा हूं smart contracting devices यह दोस्तों वह smart contract होते हैं जो IoT devices से connect होते हैं IoT devices होती है internet of things यह technology भी एक टेक्नोलजी यह जो ब्लोक्चेन टेक्नोलजी के साथ मिल करके से super technology बना देती है distributed applications daps डैपस आपने देखा होगा application तो नाम सुने होगा ganze currency to do appsなく in the internet पर बनी होती है उनको एपस कहते हैं और जो डींटलाइब पर बनी होती हां कि हैं कि जो डींटलाइब इंट्र एथिरियां happiness यह ब्लोכचेन यह डिसपाइड की जगह हاد्रों पर बनाये जाता हैं इनको हम Daps कहते हैं और यह Apps की जगह पर Daps का नाम ले लेती हैं तो Distributed Applications यह कहलाई जाती है Next Topic के आपर बात करते हैं तो Next Topic यहाँ पर है यह आप एक एक जामपल और देख लीजिए चलिए मैं इसे एक जामपल को ना लेता हूँ कि कि मैं एक जामपल ले चुका हूँ तो यह दोस्तों Internet of Things की आपर कुछ डिवाइसे मैं आपर दिखा दी हैं आपको यह दिवाइसे जो हैं हमारे Smart Contract में कोई भी चीज़ की डेटा ज़रूत पड़ती है तो यह दिवाइसे के दुआरा माग लिया जाता है और वो Smart Contract उतना verify करने के बाद payment को दर से दर अराम से release कर देता है तो उम्मीद करता हूँ आपको Smart Contract यह Smart Devices होती हैं आयोटी जब ब्लॉक्चेन टेकनोलोजी के साथ मिल जाती है तो ब्लॉक्चेन टेकनोलोजी का स्मार्ट कांट्रेट में बहुत ज्यादा युगदान है आयोटी का ठीक है इंटरनेट ऑफ तिंग्स यह डिवाइसे होती है दोस्ट जब असल जब ब्लॉक्चेन को डेटा की जरुद पढ़ती है तो वह इन से मांग लेती है ठीक है ना तो मियत करता है आप समझगे होंगे और डेटेल में हम समझेंगे कि स्मार्ट कांटर कैसे लिखा जाता है क्या लिखने का प्रोसेस होता है कैसे कोडिंग की जाती है इसके बारे में आपको बताएंगे लेकिन व आपको फर्स्ट आफ़ट वीडियो की नोटिफिकरशन मिल जाए सबसे पहले हैं